प्यारे दोस्तों बहुत से लोगों के लिए passive income को create करना एक सपने ज़सा होता है क्योνकि दूसरे लोगों से उन्होंने ये सुना होता है कि passive income में आप कम मेहनत करके ज़्यादा अन कर सकते हैं लेकिन चाहकर भी लोग passive income को create नहीं कर पाते क्योंकि उन सब को start कैसे करना है यही नहीं पता होता है यह बाते ना तो school में सिखाय जाती है और नहीं हमारे parents हमको बताते हैं और नहीं यह बातों को college में सिखाय जाता है जहां पर आप लोगों को केवल एक ही चीज़ सिखाय जा बताएंगे जिसमें बिना ज्यादा involved हुए आप लोग काफी अच्छे पैसे कमा सकते हैं तो प्यारे दोस्तों आज की financial वीडियो बहुत ज्यादा important होने वाली है इसलिए हर एक point को अच्छे से समझेगा तो चलिए शुरू करते हैं तो चलिए दोस्तों एक बात फिर से रहा है और यदि किसी वज़े से आपका वह काम बंद हो जाता है तो आपका वहां से पैसा आना भी बंद हो जाता है क्योंकि क्योंकि active mode में आप वहां अब काम नहीं कर रहे हैं और passive income वो होती है जहां से earning के लिए हमें वहां पर actively involved नहीं होना पड़ता है इसका मतलब passive income कमा करने के लिए आपको हर वक्त काम करने की कोई जरुवत नहीं है इसका यह मतलब नहीं कि आपको कोई काम ही नहीं करना है तो दोस्तों ऐसा भी नहीं होता बले ही आपका income source पैसी हो पर फिर भी आपको वहां पर कुछ time तो देना ही होगा जिस से उस passive income source को आप manage size कर पाएं income build करने में खुद से कितना समय लगाया कुछ लोगों को ये भी गलत फहिमी होती है कि उनका खुद का एक small business या side hustle एक passive income source है भले ही small business या side hustle आपका अपना है लेकिन जब तक दूसरे लोग उस काम को नहीं समाल लेते तो वो आपका एक active income source ही कहलाएगा क्योंकि अभी भी आ कितने तरीके possible हो सकते हैं इसके साथ ही आपको ये भी सीखने को मिलेगा कि अभी के समय में इसमें कितनी opportunity है और इसमें कितना risk involved है सबसे पहले passive income के source में आते हैं जो की है vending machine जिन लोगों को ये नहीं पता है कि क्या होती है ये machine तो प्यारे दोस्तों यहाँ पर ये बताना machine होती है जिसे operate करते के लिए आपको हर वक्त वहाँ पर मौझूद रहने की जरुवत नहीं होती है इसमें शुरुआत में आपको कुछ products add करने होते हैं जैसे की cold drink snacks या कुछ और खाने पीने की काम की चीज़ इसके बात का पूरा काम vending machine खुद करती है समय के साथ vending machine का use ब माने या ना माने कहीं तो इसके पीछे का कारण जातर लोगों educated और undiscipline होना भी है और आपने देखा भी होगा जो बिना वज़ा public property को नुक्सान पहुचाते हैं या फिर उनके parts को काफी बुरी तरीके से खराप कर देते हैं और अगर data देखा जाए past का तो पिछले सालों म में ऐसा बहुत कुछ देखने को मिला है कुछ केस सामने भी आए हैं इसी कारण vending machine बिलकुल आपको ना के बराबर कहीं देखने को मिलती है लेकिन किसी एक की गलती के कारण हर किसी को blame नहीं किया जा सकता क्योंकि कुछ जगर ऐसी भी होती है जहां कोई भी public property को नुक्सान नहीं पहुंचाता है वो कोई जिम भी हो सकता है restaurant या फिर shopping store भी अगर हम लोग vending machine खरीद कर उन लोगों से tie up कर लेते हैं और उनकी property में vending machine रखवा देते हैं तो आपकी vending machine भी safe रहेगी long term भी आपको वहां से income generate होती रहेगी दोस्तों अब बढ़ते हैं दूसरे पैसे income क और जो है store other people stuff कई बार हमारे पास ऐसे लोग होते हैं जिनका बड़ा business तो होता है बड़ा business होने की वज़े से उनके पास products भी जाता आते हैं ऐसे कुछ लोग होते हैं जो अपने घर में या फिर factory में ही अपने products adjust कर लेते हैं लेकिन फिर भी उनको अपने products को manage करने में काफ के पास भी ऐसा कोई person है जो इस तरह की problem को face कर रहा है तो वो इनसान आपके लिए passive income का source बन सकता है condition यह है condition यह है आपके पास उसके warehouse के लिए इतना space होना चाहिए जो उसके लिए काफी हो कुछ लोग introvert होते हैं जो rent या guest को रखना पसंद नहीं करते तो यह formula उनके लिए win पैसे भी मिलते रहेंगे तो हो गई ना passive income तो प्रहा दोस्तों आप लोग को फाइदे की बात तो मैंने बता दी कि वेर हाउस में अगर आप किसी और का सामान रखते हैं तो किस तरह आप profit अंकर सकते हैं लेकिन इससे साथ कुछ risk भी involved लेता है चलिए risk की बात भी करी लेते हैं तो दोस्तों किसी दूसरे का सामान है उसकी पूरी जिम्मदारी आपकी ही हो जाती है जिम्मदारी का मतलब जो भी सामान आपके वेर हाउस में रखा गया है उसे किसी तरह का नुकसान ना हो इनकेस उसके सामान में कुछ भी नुकसान होता है तो उसकी पूरी भरपाई आपको ही करनी पड़ेगी, अब बढ़ते हैं तीसरे पैसे इंकम की सोर्स की और बिकम अ बिजनेस पार्टनर, जी हाँ दोस्तो दोस्तो कई बार ऐसा होता है, हम कोई भी बिजनेस स्टार्ट तो करना चाते हैं और उसके लिए हमारे पास इनफ पैसे भी होते हैं, पर टाइम की कमी की होने की वज़े से हम वो बिजनेस शुरू ही नहीं कर पाते, पॉसिबल लिजन हो सकता है आपकी जॉब, आपका दूसरा बिजनेस या फिर आपकी पढ़ाई, अगर आप भी इसे खुद से लेट कर पा रहे हैं तो ये ऑप्शन आप ये के लिए है आप अगर खुद के दूसरे बिजनेस के लिए टाइम नहीं दे पा रहे हैं, तो आप किसी दूसरे एक परसें के साथ पार्टनर्शिप कर सकते हैं जहां पर बिजनेस और पैसों में दोनों का आदा आदा हिस्सा होगा दोस्तो एक पार्टनर्शिप के आपको कई फायदे मिल जाते हैं पहला तो अगर आप उसे डिसकस कर लेते हैं तो आपको टाइम काफी कम खच करना पड़ेगा दूसरा आपके एक नहीं बलकि दो बिजनेस हो जाएंगे या पहले अगर आप कोई जॉब कर रहे हो तो एक जॉब प्लस एक बिजनेस हो जाएगा और तीसरा एक नया बिजनेस आपके लिए तीसरा ये एक नया बिजनेस आपके लिए तीसरा पैसिव इंकम का सोर्स बन जाएगा दोस्तों ये सभी जानते हैं अगर दो लोग partnership में काम करते हैं तो वहाँ पर conflict हो जिस तरह से आप उस business को समालते हो तो सामे वाले को भी आपका वो तरीका अच्छा लेगे कई चीज होंगी जो mismatch करेंगी कुछ चीजें आपको उसकी पसंद नहीं होगी कुछ उसको आपकी इ दोस्तों partnership करते समय विचारों का मिलना और विजन का सेम होना बहुत ज़री होता है दोस्तों इससे पहले भी financial freedom पर तीन वीडियो ओलिडी आ चुकी हैं उन्हें देखना ना विले जिनका लिंक आपको नीचे मिल जाएं